ओम श्री साई राम। Sri Sathya Sai Loka Seva gurukulam ऑनलाइन कक्षा में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम पढ़ने जा रहे हैं इसका, इनका, उसका और उनका शब्दों का प्रयोग। सबसे पहले हम पढ़ेंगे इसका, इस शब्द का प्रयोग। इन शब्दों का उपयोग करते हुए हमें कुछ वाक्य बनाना है। इसका, इनका, उसका और उनका, यह शब्द सर्वनाम है। जैसा कि हम सभी जानते हैं, सर्वनाम का उपयोग संज्ञा के स्थान पर होने वाले शब्दों का जहाँ प्रयोग होता है उसे सर्वनाम कहते हैं। तो आइए पहला वाक्य हम पढ़ते हैं। यह घोड़ा है। आप सभी यहाँ एक चित्र देख रहे हैं, यह घोड़े का चित्र है। आप सब एक साथ बोलेंगे, यह घोड़ा है। पिछली कक्षा में हमने मात्राओं का ज्ञान सीखा था, इसमें किसी को कोई शंका तो नहीं है? क्या हम आगे बढ़ सकते हैं? सभी बच्चे एक साथ जवाब दीजिए। हाँ जी बिल्कुल, बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी कक्षा में बहुत रुचि दिखा रहे हैं। तो हमारे सामने सबसे पहला चित्र जो है यह है घोड़ा। आप सभी जानते हैं यह घोड़ा है। इसका रंग काला है। यह जो घोड़ा है, अब हम ये नहीं लिखेंगे घोड़े का रंग काला है। जैसा कि हम आज की कक्षा का हमारा शीर्षक है इसका, इसका शब्द का प्रयोग करते हुए हमें वाक्य बनाना है। इसका रंग काला है। इस घोड़े का रंग जो है वह काला है। तीसरा वाक्य, इसका चेहरा सुंदर है। हम ये नहीं लिखेंगे घोड़े का चेहरा सुंदर है, हम लिखेंगे इसका चेहरा सुंदर है। ये देखिए घोड़ा है, यह घोड़ा है, इसका रंग काला है। सब एक साथ बोलेंगे, इसका रंग काला है। बहुत अच्छा। इसका चेहरा सुंदर है। इसका चेहरा कैसा है? सुंदर है। तो हमने यहाँ इसका शब्द का उपयोग करते हुए वाक्य बनाया है। ऐसे ही आपको और भी वाक्य बनाने हैं, तीन वाक्य सभी को बनाने हैं। मैंने उदाहरण के लिए आपको घोड़े का घोड़ा इस शब्द का उपयोग किया है और ये वाक्य बनाया है। चाहे तो आप गाय लिख सकते हैं, यह गाय है, इसका रंग जो रंग आप लिखना चाहे, सफ़ेद, काली, लाल, क्योंकि गाय अलग-अलग रंगों की होती है। इसका चेहरा सुंदर है। और भी ऐसे ही उदाहरण देते हुए आप सभी को तीन तीन वाक्य बनाने हैं। हम इसे फिर से दोहराते हैं। यह घोड़ा है, सारे बच्चे साथ में कहिए। इसका रंग काला है, इसका चेहरा सुंदर है। आप सभी अपनी कॉपी में लिखिए, लिख सकते हैं। अब लिख लिया तीन वाक्य, बहुत सरल वाक्य है। क्या आप सभी रुचि दिखा रहे हैं कक्षा में? बहुत बहुत धन्यवाद। और ऐसे ही आपको और भी चित्र बनाकर इसका शब्दों का उपयोग करते हुए अपनी कॉपी में लिख कर लाना है तीन वाक्य। चलिए आगे देखते हैं। सुरेश हमारे पड़ोसी हैं। सुरेश जो है वो हमारे पड़ोसी हैं। अब हम किन के बारे में बात कर रहे हैं? सुरेश के बारे में। तो अब हम यहाँ सुरेश नहीं लिखेंगे, इनका, इनका परिवार छोटा है। इनका परिवार कैसा है? इनका परिवार छोटा है। सुरेश जो है हमारे पड़ोसी हैं, हमारे मित्र हैं और जो कि हमसे बड़े हैं, इसलिए यहाँ हम इनका शब्द का प्रयोग कर रहे हैं। इसका नहीं करेंगे। इसका शब्द का प्रयोग हम अपने बराबर के लिए या अपने से छोटों के लिए करते हैं, और इनका यह शब्द हम अपने से बड़ों के लिए करते हैं। इनका परिवार छोटा है, यह आदर सूचक शब्द है इनका। इनका कपड़ों का व्यापार है। इनका किस चीज़ का व्यापार है? कपड़ों का। यहाँ हमने सुरेश का नहीं लिखा है, सुरेश का कपड़ों का व्यापार है ये नहीं लिखकर इनका कपड़ों का व्यापार है। ये देखिए यहाँ आप सब चित्र देख रहे हैं, ये सुरेश जी के कपड़ों का व्यापार है जो आप सभी देख रहे हैं। एक बार फिर से दोहराते हैं। सुरेश हमारे पड़ोसी हैं। एक साथ बोलिए सब। इनका, इनका परिवार कैसा है? इनका परिवार छोटा है। आखिरी लाइन को चलिए आप पढ़िए, सुरेश आप पढ़िए। इनका कपड़ों का व्यापार है। इनका किस चीज़ का व्यापार है? कपड़ों का। ऐसे ही आप तीन उदाहरण और देंगे। हमने सुरेश का नाम लिया है और कक्षा में भी हमारे सुरेश मौजूद हैं, इसीलिए वो बहुत अधिक रुचि दिखा रहे हैं। आप किसी के लिए भी लिख सकते हैं, मोहन लिख सकते हैं, मोहन हमारे पड़ोसी हैं, इनका परिवार छोटा है, या इनके परिवार के बारे में एक छोटा सा वाक्य लिख सकते हैं। और यहाँ मैंने कपड़ों का व्यापार इस चीज़ का उदाहरण दिया है। यहाँ आप लिख सकते हैं अनाज का व्यापार है, सब्जियों का व्यापार है, दूध का व्यापार है। जो आप जिस चीज़ में आपको रुचि हो, जो चीज़ आप लिखना चाहे आपके लिए बहुत आसान हो, ऐसे ही तीन उदाहरण आप लिखकर और एक ऐसे ही छोटा सा चित्र बनाकर लाएंगे। एक बार फिर से दोहराते हैं, सब साथ में दोहराइए आप सभी। सभी बच्चे बहुत अच्छा रुचि दिखा रहे हैं। सुरेश हमारे पड़ोसी हैं।
इनका, हाँ एक साथ कहिए सब, इनका परिवार छोटा है। ऐसे ही साथ में सब कहिए, इनका कपड़ों का व्यापार है। बहुत अच्छा। तो ये तीन उदाहरण और आप बनाकर लाएंगे घर से। यहाँ देखिए, सब ध्यान दीजिए। पहला वाक्य, नवीन मेरा सहपाठी है। सहपाठी अर्थात साथ में पढ़ने वाला हमारा मित्र, जो हम सब साथ में पढ़ते हैं, आप लोग भी आपस में सहपाठी हैं। नवीन मेरा सहपाठी है। ये देखिए, यहाँ नवीन का एक चित्र बनाया है मैंने और ये इनका सहपाठी है। आप भी एक छोटा सा चित्र बनाएंगे कॉपी में। उसका घर हमारे घर के पास है। यहाँ हमने किस शब्द का उपयोग किया है? उसका। उसका घर कहाँ है? हमारे घर के पास है। नवीन हम हमारा सहपाठी है, जो हमारे हम उम्र है या हमसे छोटा भी हो सकता है, इसके लिए हम उसका शब्द का उपयोग कर रहे हैं और हमें उसका शब्द अपने बराबर या अपने से छोटों के लिए करना है। उसका घर, हाँ सारे बच्चे साथ में कहिए, हमारे घर के पास है। उसका, हाँ कहिए साथ में, भाई वकील है। बिल्कुल सही। सारे बच्चों का उच्चारण बहुत अच्छा हो रहा है, सभी बहुत अच्छा रुचि दिखा रहे हैं। फिर से एक बार दोहराते हैं, नवीन मेरा सहपाठी है। अब हम नवीन नहीं लिख के उसका शब्द का उपयोग कर रहे हैं, सर्वनाम का, तो यहाँ हम लिखेंगे उसका घर हमारे घर के पास है, उसका भाई वकील है। तो ऐसे ही आप तीन उदाहरण और बनाएंगे, जैसे सोहन मेरा मित्र है, उसका घर हमारे घर के पास है, उसका भाई आप लिख सकते हैं, शिक्षक है लिख सकते हैं, चिकित्सक हैं ये भी लिख सकते हैं, और जो भी आपको अच्छा लगे वो लिख सकते हैं। यहाँ मैंने वकील है ये उदाहरण के तौर पर आप लोगों को समझने के लिए लिखा है। फिर से एक बार दोहराते हैं, हम उसका शब्द का उपयोग करके वाक्य बना रहे हैं। नवीन मेरा सहपाठी है, उसका घर हमारे घर के पास है, उसका भाई वकील है। ऐसे ही तीन वाक्य आपको भी बनाकर लाना है। जो आप उदाहरण के तौर पर कोई और भी नाम लिखिए, वकील है इसकी जगह आप शिक्षक, चिकित्सक या जो आपको अच्छा लगता है आप वो लिख सकते हैं।
यहाँ देखिए, शास्त्री जी हमारे देश के प्रधानमंत्री थे। आप सभी जानते हैं शास्त्री जी हमारे देश के प्रधानमंत्री थे। आप सभी को इनका पूरा नाम मालूम है? हाँ, कौन बताएंगे? सारे बच्चों के हाथ एक साथ उठ रहे हैं। गीता, आप बताइए इनका पूरा नाम क्या था? बिल्कुल सही, गीता ने बिल्कुल सही उत्तर दिया। इनका पूरा नाम श्री लाल बहादुर शास्त्री जी है इनका पूरा नाम। ये देखिए, ये चित्र आप देख रहे हैं, सभी पहचानते हैं, शास्त्री जी हैं ये, हमारे देश के प्रधानमंत्री थे। हाँ, जैसे कि गीता ने बिल्कुल सही बताया, उनका पूरा नाम लाल बहादुर शास्त्री है। ये हमसे उम्र में बड़े हैं, पद में बड़े हैं, इसलिए हमने यहाँ उनका इस सर्वनाम का उपयोग किया है। जो हमसे उम्र में बड़े हों चाहे पद में बड़े हों, उनके लिए हम उनका शब्द का उपयोग करते हैं। उनका एक नारा बहुत प्रसिद्ध है। हाँ, सारे बच्चे एक साथ कहेंगे, जय जवान जय किसान। बिल्कुल सही, उनका जय जवान जय किसान का नारा प्रसिद्ध है। तो यहाँ हमने किस शब्द का उपयोग किया है? उनका। ये देखिए आप दोनों, उनका, उनका, उनका शब्द का उपयोग जो हमसे पद में बड़े हैं चाहे हमसे उम्र में बड़े हैं, उनके लिए हम उनका शब्द का उपयोग करते हैं। फिर से एक बार दोहराते हैं, आइए। शास्त्री जी हमारे देश के प्रधानमंत्री थे। हाँ, एक साथ बोलिए। दूसरा वाक्य कौन बोलेंगे? हाँ मोहन, आप बोलो दूसरा वाक्य। हाँ, उनका पूरा नाम लाल बहादुर शास्त्री है। गीता, तीसरा वाक्य आप बोलो। उनका जय जवान जय किसान का नारा प्रसिद्ध है। तो यहाँ हमने शास्त्री जी नहीं लिखकर उनका, उनका, जैसा कि हमारा आज का शीर्षक है, उनका इस शब्द का उपयोग करते हुए हमने वाक्य बनाया। ऐसे ही आप तीन वाक्य और बनाएंगे, आप कुछ भी लिख सकते हैं। हमने सिर्फ प्रधानमंत्री के शब्द का आपको उदाहरण दिया है, आप और भी कोई भी शब्द उपयोग करके बना सकते हैं। और लेकिन ये आप बिल्कुल ध्यान रखेंगे, आप उनका इस शब्दों का उपयोग करते हुए ही वाक्य बनाएंगे। सारे बच्चे एक साथ कहना चाहेंगे फिर से? हम्म, चलिए साथ में बोलते हैं। पहला वाक्य कौन बोलेंगे? सीता आप बोलेंगी? चलिए बोलिए। पहला वाक्य, ये किन का चित्र है आप सभी के सामने, सब ध्यान से देखिए। बिल्कुल सही, ये है हमारे लाल बहादुर शास्त्री जो हमारे प्रधानमंत्री थे। पहला वाक्य बोलिए, शास्त्री जी हमारे देश के प्रधानमंत्री थे।
दूसरा वाक्य साथ में बोलेंगे सब। हाँ, सब बोलिए, उनका पूरा नाम लाल बहादुर शास्त्री है। तीसरा वाक्य, उनका जय जवान जय किसान का नारा प्रसिद्ध है। तो ऐसे ही तीन वाक्य और आपको घर से बनाकर लाना है। ये हमने एक उदाहरण के लिए आपको बताया उनका शब्दों का प्रयोग करते हुए, और उनका जो है अपने से बड़ों के लिए उपयोग किया जाता है। ये आदर सूचक शब्द है, आदर सूचक सर्वनाम है। अब हम देखेंगे अभ्यास के प्रश्न। पहला है, सही शब्द चुनकर वाक्य पूरा करो। आपके सामने हमेशा की तरह एक वाक्य आएगा और उसमें आपको सही शब्दों का उपयोग करके नया वाक्य फिर से आपको बनाकर बोलना है और उसके बाद कॉपी में लिखना है। पहला है, हाथी एक जंगली जानवर है। सब साथ में बोलिए, हाथी एक जंगली जानवर है। बहुत अच्छा, सबने एक साथ कहा। यहाँ रिक्त स्थान है, इसमें लिखा है शरीर बड़ा है। यहाँ हाथी नहीं लिखेंगे, जैसा कि आज हमारा शीर्षक है इसका, इनका, उसका और उनका। तो ऐसे इसके लिए हमने आपको दो विकल्प दिया है, इसकी और इसका। तो हाथी जो है वो स्त्रीलिंग है या पुल्लिंग है? बिल्कुल सही, हाथी जो है वो पुल्लिंग है, इसलिए यहाँ आएगा रिक्त स्थान में क्या आएगा, किसका शरीर बड़ा है? इसका। आप क्या लिखेंगे इसमें? इसका। ये मैंने आपको एक उदाहरण बताया। अब अगला प्रश्न का उत्तर आप लोग बताएंगे। मोहन कुमार डॉक्टर हैं। मोहन कुमार कौन है? डॉक्टर हैं। रिक्त स्थान अपना अस्पताल है। ये आपके सामने दो विकल्प दिया है, इनका और इनकी। तो जो सही विकल्प है आपको बताना है, फिर हम इसे रिक्त स्थान में लिखेंगे। मोहन कुमार जी डॉक्टर है, रिक्त स्थान में हो क्या होगा? अपना अस्पताल है, इनका होगा या इनकी? मोहन कुमार जो है वो पुल्लिंग है और इन कौन बताएंगे इसका उत्तर? हाँ राजू, आप बताओ। बिल्कुल सही, राजू ने बिल्कुल सही कहा, इनका। मोहन कुमार के साथ आएगा इनका। यहाँ हम मोहन कुमार नहीं लिखेंगे, इनका अपना अस्पताल है, और इनकी नहीं होगा, इनकी जो है वो है स्त्रीलिंग। यहाँ रिक्त स्थान में आएगा इनका अपना अस्पताल है। बिल्कुल सही। तीसरा प्रश्न, यहाँ ध्यान दीजिए सब।
किशन एक किसान है। किशन कौन है? एक किसान है। रिक्त स्थान, खेत हरा भरा है। उसका या उसकी या उसका। दो विकल्प हैं आपके सामने। किशन एक किसान है, रिक्त स्थान, खेत हरा भरा है। उसकी खेत हरा भरा है, ये होगा क्या? किशन कौन है? हाँ, पुल्लिंग है, इसलिए इसमें क्या होगा? हाँ रीना आप बताइए। बिल्कुल सही, रीना का उत्तर बिल्कुल सही है, उसका, उसका खेत हरा भरा है। किशन एक किसान है, उसका खेत हरा भरा है। अगला प्रश्न देखिए, यहाँ ध्यान दीजिए सब। सोहनलाल क्या लिखा है ये? व्यापारी हैं। आप सभी को कोई परेशानी तो नहीं हो रही है उच्चारण में? सब एक साथ बोल रहे हैं ना? बहुत अच्छा। सोहनलाल व्यापारी हैं। रिक्त स्थान, हीरों का व्यापार है। आपके सामने दो विकल्प हैं, उनकी, उनका, आप सभी देख रहे हैं। तो यहाँ क्या होना चाहिए? सोहनलाल जो है ये पुरुष हैं, पुल्लिंग है, तो क्या होगा पुल्लिंग के लिए? हाँ राम आप बताइए। सबके हाथ एक साथ खड़े हो रहे हैं, बहुत अच्छा। जितने कक्षा में विद्यार्थी सारे बच्चे बहुत रुचि दिखा रहे हैं। हाँ राम आप बताइए। बिल्कुल सही, राम ने बिल्कुल सही उत्तर दिया, उनका, उनका हीरों का व्यापार है। रिक्त स्थान में होगा उनका। आप सभी को अच्छा लग रहा है, रुचिकर लग रहा है आज की कक्षा में। चलिए फिर से एक बार हम पुनरावृत्ति करते हैं। पहला है, हाथी एक जंगली जानवर है। हाँ साथ में बोलेंगे सारे बच्चे, एक साथ बोलेंगे उत्तर। इसका शरीर बड़ा है। दूसरा, मोहन कुमार डॉक्टर हैं। इनका अपना अस्पताल है। आप भी चाहे तो अलग रंग की स्याही का उपयोग करके रिक्त स्थान के लिए अलग लिखिए और इन वाक्यों के लिए अलग लिखेंगे तो आपको बहुत अच्छा लगेगा। तीसरा देखिए, किशन एक किसान है, उसका खेत हरा भरा है। सोहनलाल व्यापारी हैं। हाँ एक साथ बोलिए सब साथ में। उनका हीरों का व्यापार है। इसमें कोई संदेह तो नहीं है इन प्रश्नों में आपको? प्रश्न में, उत्तर में, कुछ समझने में सभी को बहुत अच्छा लग रहा है, रुचिकर है। चलिए आप अपनी कॉपी में इसे जल्द से जल्द लिखिए। लिख लिया? बहुत अच्छा।
अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। यहाँ जोड़कर लिखना होता है, जोड़कर लिखो। ये आपके सामने तीन प्रश्न भी है, यहाँ तीन विकल्प दिए गए हैं और आप सभी जानते हैं बहुत अच्छे छोटे छोटे प्रश्न हैं। जैसा हम हर कक्षा में हल करते हैं, छोटे छोटे प्रश्नों को आप बहुत रुचि से हल करते हैं। पहला देखिए, घोड़े का चेहरा। आपके सामने यहाँ तीन विकल्प हैं। प्रधानमंत्री थे, सुंदर है, वकील है। तो घोड़े का चेहरा में क्या होना चाहिए? घोड़े का चेहरा कैसा है? घोड़े का चेहरा, हाँ बताइए। बहुत अच्छा, राजू ने कहा घोड़े का चेहरा सुंदर है। क्या राजू ने सही कहा है? बहुत अच्छा, सब ताली बजाएंगे। राजू कक्षा में बहुत रुचि दिखा रहे हैं, बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। ऐसे ही आप सभी को भी रुचि दिखाना है, आप सभी दिखा रहे हैं। अक्षरों में भी, लिखावट में भी सुधार आ रहा है, बहुत अच्छा कर रहे हैं आप लोग काम। दूसरा देखिए, नवीन का भाई। अब हमारे सामने दो विकल्प हैं, प्रधानमंत्री थे, वकील हैं। क्या होगा नवीन का भाई? नवीन का भाई, हाँ सारे बच्चों ने एक साथ उत्तर दिया, नवीन का भाई वकील है। बहुत सही। यहाँ लिखेंगे नवीन का भाई वकील है। तो ये हमने जैसा लिखा है प्रश्न, जोड़कर लिखो। घोड़े का चेहरा सुंदर है, नवीन का भाई वकील है। प्रश्न भी एक है आपके पास और उत्तर का विकल्प भी एक है। आप सब जानते हैं लाल बहादुर शास्त्री जी प्रधानमंत्री थे। बहुत अच्छा। चलिए फिर से एक बार दोहराते हैं। घोड़े का चेहरा, एक साथ कहिए उत्तर, सुंदर है, बहुत सही। नवीन का भाई वकील है, लाल बहादुर शास्त्री जी प्रधानमंत्री थे। लिख लिया सबने? जल्द से जल्द लिखिए अपनी कॉपी में। बहुत अच्छा। और जैसा कि मैंने शुरू में आपको बताया, जब हम घोड़े के बारे में पढ़ रहे थे और मैंने कहा कि मैंने आपको घोड़े का उदाहरण दिया है, ऐसे ही आप कोई और उदाहरण देकर लिख सकते हैं, गाय लिख सकते हैं, तोता लिख सकते हैं और भी अन्य उदाहरण दे लिखना है आपको। तीन तीन वाक्य इनके बनाना है, इसका, इनका, उसका और उनका। इन सभी शब्दों का उपयोग करते हुए आप सभी को तीन वाक्य बनाने हैं और इनके साथ ही आपको जो मैंने अभी कक्षा में दो बार दोहराया सर्वनाम की परिभाषा, वो आपको अपनी कक्षा में अपनी कॉपी में लिखना है। अभी सर्वनाम की परिभाषा एक बार फिर से मैं दोहराती हूँ, आप सभी सुनिए। संज्ञा के स्थान पर उपयोग होने वाले शब्दों को सर्वनाम कहते हैं। तो आज हमने सर्वनाम पढ़ा है, जिसमें हमने इसका, इनका, उसका और उनका, ये हमारा आज का शीर्षक था। इन्हीं शब्दों का उपयोग करते हुए आप सभी को तीन तीन वाक्य अपनी कॉपी में बनाकर और बहुत सुंदर लिखावट में लिखकर बहुत छोटे छोटे चित्र बनाकर लाने होंगे। हम मिलेंगे बहुत जल्दी अगली कक्षा में।
आप सभी का Sri Sathya Sai Loka Seva gurukulam की ऑनलाइन कक्षा में जुड़ने के लिए बहुत बहुत हृदय से धन्यवाद। ओम श्री साई राम।